दिस नियूज इस स्पॉंसर्ट बाई चानक्या आईएस अकेडमी चंडिकर अगर आप भी देखते हैं सुनहरे भविशे का सपना बनना चाहते हैं आईएस, आईपीएस या आईएफस तो विजिट करें चानक्या आईएस अकेडमी चंडिकर ब्रांच केंद्रिय सोचना प्रसारण एवं खेल मंत्री अनुराग ठाकुर हिमाचल प्रदेश के गठन के 75 वर्ष पूर्ण होने पर शुरू हुई प्रगती शील हिमाचल यात्रा में शामिल होने के लिए आज कांगडा हवाई अड़े पर पहुँचे केंद्रिय मंत्री कांगडा जिला के जस्मा प्रागपूर के डाड़ा सिब्बा में आयोजित होने वाले कारिकर में भाग लेंगे कारिकर ताउं द्वारा जोड़दार स्वागत दिया गया वहीं कांगडा पुलिस द्वारा उन्हें गार्ड ओफ ओनर दिया गया इस दोरान केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुर ने कांगडा के एरपोर्ट पर मीडिया से मुखाजब होते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल को आड़े हास लिया अनुराग ठाकुर ने कहा कि देश में एक बार एक स्वराज जिनाम की किताब छपी जिसके लेखा करविंद केजरिवाल थे उसमें उन्होंने देश की सरकारों पर आरोप लगाए कि सरकारी जनता से पूछे बगैर ठेके बाढ़ती हैं महिलाओं से पूछती नहीं और खूब पैसे बटोरती हैं मगर आज इसके विपरीत हम केजरिवाल से सवाल पूछते हैं कि उनकी सरकार में किसी पूछ कर दिल्ली में शराब के ठेके खोले उसके लिए किस से कितने पैसे लिए इसका जवाब कब देंगे सब्सक्राइब कर देश में किताब छपी थी जिसका नाम स्वराज लेखक अरविंद केजरिवाल जी स्वराज में अरविंद केजरिवाल जी ने लिखा है कि सरकारें जंता से बगैर पूछे ठेके बांटती है माईलाओं से नहीं पूछती पैसे बटोरती और ठेके दे देती है हमारा सवाल ये है अरविंद केजरिवाल जी ने किस से पूछ कर ठेके खोले कितने पैसे लिए और आखिरकार इसका जवाब कब देंगे महला क्लिनिक से महला ठेका ये अर्विंद केजरिवाल मॉडल है महला क्लिनिक में दवा नहीं मिली महला ठेका में घर-घर दारू पहुंचाने का काम इन लोगों ने किया है और जब इनका भ्रहष्टाचार पकड़ा गया तो 24 घंटे की मैंने महला दी थी कि अर्विंद केजरिवाल जवाब दें अर्विंद केजरिवाल जी आज तक भी मूह नहीं खोले है ये अपने आप में मोहर लगाती है कि ये क्या करते हैं कैसे करते हैं और कितना बड़ा भ्रहष्टाचार इन लोगों ने किया है मैं तो यही कहूंगा बेवड़ी है ये सरकार करती है कटर भ्रहष्टाचार और इनका कटर भ्रहष्टाचार आज दुनिया भर में केजरिवाल का मॉडल दुनिया भर को दिखता है यही नहीं मैं पूछना चाहता हूं केजरिवाल जी आपकी सरकार ने ये मुहला ठेका देने के लिए किस-किस से क्या-क्या लिया आपका मॉडल यह हो गया पैसे दो ठेका लो और आज तक इनका एक भी प्रवक्ता एक भी मंतरी इनके मुखे मंतरी जवाब नहीं दे पाए क्योंकि अर्विंद केजरिवाल जी को पूरी शक्ती है पैसा बनाने की सांकडो क्रोड प्या अपने प्रसार पर प्रचार पर खर्च करते हैं जो जन्ता की गुड कमाई का पैसा है जब पकड़े जाते हैं तो जवाब दे इनकी कोई नहीं होती और दूसरों पर दाइत वताय कर देते हैं अर्विंद केजरी वाल जी के पास एक भी विवाग नहीं है जो दवा देने वाले काम करते थे वह आज जेल में है महला क्लिनिक वाले और जो महला दारू देने वाले हैं उनके ओपर भी ब्रस्टाचार के गंभीर आरोप नमबर वन पर लगे हैं लेकिन किंग पिन आज भी चुप है मौन है आखिर केजरी वाल जी का मौन कब तूटेगा ब्रस्टाचार जो घोटाला दारू घोटाला शराब घोटाला हुआ है उस पर केजरीवाल सरकार कब बोलेगी अर्विंद केजरीवाल जी कब बोलेंगे जनता पूछती है ना भरष्ट दवा मंतरी को हटाया और ना भरष्ट दारू मंतरी को और मैं कह दूँ ये शाय देश में पहली बार ऐसा हुआ होगा किसी व्यक्ति के पास शिक्षा विवाग भी है तो शराब विवाग भी है ये अर्विंद केजरीवाल मॉडल है जी शिक्षा विवाग भी और शराब विवाग भी ये एक ही व्यक्ति के पास है ये अर्विंद इनकी शराबनिती इतनी ही शांदार थी तो वापिस क्यों ली सवाल आज ये खड़ा होता है जब CBI ने दस्तक दी तो शराबनिती वापिस ली ऐसा कौन सा भ्रष्टाचार ये सब परते खुल के सामने आएगी जब जांच पूरी होगी लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी सर किंगे बांट रहा है कि और रोपी नंबर वन को इमानदारी का सटीव मौड़ी छेंद के जिरिवाल मॉल कि इनके ब्रष्टाचार कर में नंबर वन कैसे बनना है इसके कि शरकार कैसे पूरी प्रयास करती है सवराज में जो उनने कहा ये सुराज नहीं शराब राज है मैं फिर क्याता हूँ ये अर्विंद केजरी वालदी ने किताब तो सुराज लिखी लेकिन शराब राज लेकर आए हिमाचल परदेश ने बाकी राज्यों की तुलना में बहुत शांदर काम किया है और मुझे पूर्ण विश्वास है लोगों के अशीरवाद से हिमाचल आगे और आगे बढ़ता रहेगा डबल इंजन की सरकार नविशेश तोर पर शांदर काम किया है और आगे भी करेगा इन नफा नुकसान मीडिया के लोग देखते हैं भारती अंता पार्टी दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है बहुत सारे लोग भारती अंता पार्टी में शामिल होते हैं और समय रहते जैसा वो पार्टी के कारेकरता के रूप में काम करते हैं बहुत सारे लोगों को आगे बढ़ने का अफसर भी मिला बहुत सारे लोगों को कारे करता के रूप में काम करने का अफसर भी मिला ये व्यक्ति के उपर भी निर्बर करता है वो पार्टी में रहकर निश्टावान तरीके से कैसे कारे करता के रूप में काम करता है जितने भी लोग भारतियंता पाटी में आ रहे हैं भाजपा ने उनका स्वागत किया है और कारेकरता के रूप में उनको एक अच्छा काम करना होगा ताकि भारतियंता पाटी की सरकार फिर वापिस आए यह होता है जब परिवार बड़ा होता है दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है और स्वावाविक है जिस तरह की लहर बनी है वापिस फिर भारतियंता पाटी सत्ता में आएगी और लोग भी चाहते हैं कि भारती अंता पार्टी में आएं ताकि देश और प्रदेश का विकास हो, उनका स्वागत है